कि आप एक रिश्ते में हैं और आपकी नहीं निभ रही है, आ, आप घुट रहे हैं, दिन ब दिन आप वहाँ उस रिश्ते में घुट रहे हैं, उस टाइम अगर कोई तीसरा बंदा जो आपको कंधा दे, है ना।
हम्म। हम्म।
अच्छा, रिश्तों की शुरुआत हमेशा गलत तरीके से ही नहीं होती, जैसा कि नॉर्मली मान लिया गया है कि रिश्ते एक फिजिकल अट्रैक्शन से ही शुरू होते हैं। अक्सर यही होता है कि जब आप किसी को किसी से अपना दुख दर्द बांटने लग जाते हैं ना, वहाँ प्यार पनपने लग जाता है, धीरे धीरे सही पर पनपता है।
हम्म। हम्म।
एक दोस्त की हैसियत से पनपेगा, फिर आप अलग रिश्ते में जाएंगे, वो आपके ऊपर डिपेंड है। तो शादीशुदा होते होते भी अगर इस तरह का कोई रिश्ता पनपने लगता है, उसके बारे में आपके क्या विचार है?
जब दो लोग एक रिश्ते में हैं और वो रिश्ता बिना प्यार के चल रहा है, सिर्फ एक फोटो फ्रेम में आप साथ रहने के लिए खड़े हैं लोगों की नज़र में, तो वहाँ जाहिर सी बात है कि वहाँ प्रेम तो रहा नहीं।
हम्म।
आप अपने बच्चे के लिए साथ हैं या दुनिया को दिखाने के लिए साथ हैं।
हम्म।
मोस्टली ऐसा होता है, बेशक पुरुष मना करें कि ये पुरुष प्रधान समाज है, इसमें पुरुषों के पास इतने रिसोर्सेज हैं कि औरत को कभी पता ही नहीं चलता कि उसका जो उसके हिस्से का समय है या इमोशन है वो कहाँ बट रहे हैं। और अगर ऐसे में किसी औरत की ज़िंदगी में किसी की दस्तक होती है तो उसकी पूरी दुनिया हिल जाती है वहाँ पे, क्योंकि औरत ने वफा जो सीखी है अपनी माँ से या उसने अपने बच्चे में उसको ढालने की कोशिश की है, तो उसने उस वफा को हमेशा स्नेह का रूप दे दिया है।
हम्म।
जब वो शादी में रहते हुए किसी पुरुष से अगर वो प्रेम में पड़ती है तो सबसे बड़ी बात वो उसका फिजिकल अट्रैक्शन नहीं होता, क्योंकि ऐसी औरतों को भी मैं जानती हूँ बहुत करीब से कि आ, उन्होंने अपना मन हल्का करने के लिए कहीं कुछ लिखना कहना शुरू किया और वहाँ से उनको जवाब मिलना शुरू किया, तो उसको नहीं पता सामने फेक अकाउंट है क्या, चाहे वो उसके पति का ही हो।
हम्म। <laughs>
हाँ बिल्कुल, उसको उस इंसान से प्रेम हो जाता है क्योंकि उसकी ज़िंदगी में किस चीज़ की कमी है, उस व्यक्ति की जो उसे बैठ के सुन सके, जो ये धैर्य रखता हो कि अगर वो कुछ कह रही है या लिख रही है तो उसको ये जज ना कर रहा हो कि तुमने ये बात कही है तो इसका मतलब तो तुम्हारा किसी से कुछ है। उसको सफाई वो क्यों देगी जो खुद टूटी हुई है, वो आपको कहाँ से अपनी वफा के सबूत देगी।
सबूत देगी। एक मैं ये भी यहाँ पे इंटरप्ट करना चाहूँगी तुमको कि नॉर्मली जो साइकोलॉजिस्ट हैं, जो हस्बैंड वाइफ रिलेशन की काउंसलिंग देते हैं, वो लोग अक्सर कहते हैं कि रिश्तों की टूटन ना बहुत हद तक वहाँ शुरुआत होती है जब आप सुनते नहीं हैं, है ना, जब आप उसकी भावनाएं नहीं सुनते हैं, उसको समझते नहीं हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो अमूमन औरतें दिन के बीस हज़ार शब्द बोलती हैं, आदमी सात हज़ार शब्द बोलते हैं।
हम्म।
तो आदमियों को बहुत लगता है कि ये चकर चकर करती रहती है, बट आपको सुनना ही तो है।
हम्म।
आप बोलते कम है पर सुन तो ज़्यादा सकते हैं ना, अगर वो ज़्यादा बोलती है।
बिल्कुल करेक्ट।
तो ये भी एक टिप है कि अपने रिश्ते में खूबसूरती लाने के लिए, अपने रिश्ते को बहुत प्यार से आगे बढ़ाने के लिए आप सुने, चाहे वो चकर बकर कर रही है, चाहे वो जो कर रही है, वो क्रिब कर रही है चीज़ों को लेके, ऐसे हुआ वैसे हुआ, सुन लें।
हम्म। बिल्कुल।
रिएक्ट चाहे बाद में कर दें, पर एक बार सुन लें ना आप उस चीज़ को, तो वो, वो रिश्ता बहुत अच्छे से समेटेगी वो चीज़।
हम्म। बिल्कुल, अक्सर हम देखते हैं अरेंज मैरिज का तो मैं कहती नहीं, लेकिन प्रेम विवाह जब जिन लोगों के बीच में होता है वो भी मैंने टूटता हुआ देखा है, और ये भी देखा है कि उस बीच किसी और की भी दस्तक होती है। प्रेम विवाह हुआ, ऑब्वियसली वो प्रेम से शुरू हुआ होगा। एक ऐसी लड़की जिसकी आज़ादी, जिसकी बेबाकी, जिसके तर्क वितर्क करने की शक्ति से आपको प्यार हुआ था, मतलब मैं कहूँगी कि वो पतंग जो उड़ रही थी आसमान में वो आपको बहुत अच्छी लगी और आप उसे घर ले आए।
हम्म। बिल्कुल
तो पतंग कभी दीवार से सटी हुई अच्छी लगती है क्या?
नहीं।
वो धीरे धीरे मर जाती है। तो अगर आपने उस पतंग जैसी स्वच्छंद लड़की से शादी करी है तो वो सिर्फ आपसे प्रेम प्रसंग की बातें नहीं करेगी, वो तर्क वितर्क भी करेगी। वो तर्क वितर्क आपसे चार दीवारी में कर रही है और आप अपनी समाज में या अपनी फैमिली में उसकी बेइज्जती कर रहे हैं, तो वो लड़की जो आपको खुद पता है कि आपके लिए वो अप्रोचेबल थी नहीं, वो आपके प्रेम में पड़ी तो वो आपकी पत्नी बनी, तो वो धीरे धीरे अंदर से इस तरह टूट जाती है कि वो खो देती है अपने आप को।
हम्म। हम्म।
उसमें उस टाइम अगर उसके पास बच्चा है तो वो जो आपका दर्द है वो उसको कम करने के लिए अपना पूरी दुनिया आपने उस वो उस बच्चे में लगा देती है।
बच्चे में लगा देती है।
और फिर मोस्टली पुरुष क्या कहते हैं कि बच्चे में लगी हुई थी और मुझे तो वक्त दिया नहीं, इसीलिए मेरे तो बाहर रिलेशन हो गए।
हम्म।
इसी बीच में मैं आपको एक बात और ये भी आ, कहना चाहूँगी कि मोस्टली पुरुष जो है जब वफादारी नहीं करते शादी में तो वो ऐसा वक्त होता है जब या तो उनकी बीवी प्रेग्नेंट होती है या तो वो किसी मेडिकल कंडीशन से गुजर रही होती है। तो पुरुष जो है, इवन ऐसी महिलाएं भी घर की फिर उस औरत को समझाने लग जाती हैं कि अभी तुम फिजिकली फिट नहीं हो और शादी की जो ये भट्टी है उसको गर्म करने के लिए और तुम्हारा संपर्क या संबंध होना तो ज़रूरी है और पुरुष जो है कंट्रोल नहीं कर सकता।
हम्म।
तो उस स्त्री के बारे में क्या, आदमी का मोड़ किया, आदमी बाहर चला गया, लेकिन वो आपके बच्चे को भी अपने पेट में संभाल के बैठी है, तो उसकी इच्छा का क्या? और आपने उसका वो रिसोर्स भी बंद कर दिया कि वो किसी से बात भी कर पाए। तो वो धीरे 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 घुटी हुई स्टेज तक जाके आखिर तक जब उसके मन से ये निकलता है ना कि अब तो उसने अपने बच्चे के रोने का भी उसके ऊपर असर नहीं पड़ा, तब जाकर वो किसी तीसरे आदमी से जुड़ती है, उससे पहले नहीं।
और इतना आसान भी नहीं होता किसी से जुड़ना, ये मैं बिल्कुल अच्छे से बता सकती हूँ कि इतना ईजी, क्योंकि फ्लैशबैक्स चलते हैं आपकी लाइफ में, आपको दस चीज़ें सोचने को मिलती हैं कि मैंने किस तरह से आके मैंने शादी की थी, किस तरह से हम बंधन में बंधे थे और कैसे मैंने निभाना है, इस शादी से मेरे बच्चे हैं, जो भी है।
बिल्कुल। हम्म।
ये एक बहुत गहरी लड़ाई होती है आपकी, आपके मन के भीतर, आपके खुद से।
बिल्कुल।